चलो तो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम देख रहे हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम में हम लोग देख रहे हैं, इसका थ्योरी देख लेते हैं अगेन। यहाँ पर लिखा हुआ है बेलेनोग्लासस में डाइजेस्टिव सिस्टम एक complete comma elongated straight alimentary canal के फॉर्म में होता है तथा इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में कोई भी डाइजेस्टिव ग्लैंड नहीं होती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर कुछ ग्राफ बना हुआ, लाइक डाइजेस्टिव ग्लैंड का यहाँ पर एक ग्राफ मैंने बना के रखा है डाइजेस्टिव सिस्टम्स का। ये डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है या इसमें कौन कौन से कंपोनेंट पाए जा रहे हैं वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो दो कंपोनेंट है, एक है एलिमेंट्री कैनाल और दूसरा है food digestion and feeding mechanism. ठीक है, फूड का डाइजेशन कैसे हो रहा है या फूड का फीडिंग कैसे हो रहा है, ये हम लोग को प्रोसेस समझना है। तो एलिमेंट्री कैनाल में डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए कि इसमें एलिमेंट्री कैनाल में क्या होगा, आपके कुछ कंपोनेंट पाए जाएंगे, like alimentary canal mouth to anus जितना भी पोर्शन पाया जाता है वो एलिमेंट्री कैनाल कहलाता है। और आपको पता है कि इसमें डाइजेस्टिव ग्लैंड्स नहीं पाई जाती हैं, तो सिर्फ और सिर्फ इसके कुछ बॉडी सरफेस से ही या कुछ सीका एक लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पर है, ठीक है, उसी से ही कुछ स्पेशल टाइप के एंजाइम सेक्रेट होते हैं जो फूड के डाइजेशन में हेल्प करते हैं, वो आगे देखेंगे। लेकिन यहाँ पर जो एलिमेंट्री कैनाल है इसमें कौन कौन से कंपोनेंट है ये समझ लीजिए। देखिए पहला तो कंपोनेंट यहाँ पर यह है कि इसमें माउथ एंड बक्कल कैविटी पाया जाएगा। माउथ बक्कल कैविटी के बाद में फेरिंग्स इसमें पाया जाएगा। फेरिंग्स जो है वो पीछे की ओर इसोफेगस में खुलता है, इसोफेगस इंटेस्टाइन में और इंटेस्टाइन लास्ट पार्ट एनस के फॉर्म में खुलता है। ये आप लोगों को पता होना चाहिए, एलिमेंट्री कैनाल का ये पार्ट होता है। ये सारे पार्ट हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे, उसके बाद में हम लोग food feeding and digestion के बारे में यहाँ पर समझेंगे। तो देखिए पहला पॉइंट यहाँ पर एलिमेंट्री कैनाल का जो हम लोग को देखना है वो है mouth and buccal cavity, right. तो माउथ और बक्कल कैविटी बेलेनोग्लासस में कैसा है उसको देख लेते हैं फटाफट। देखिए लिखा हुआ है बेलेनोग्लासस की एलिमेंट्री कैनाल का पोस्टीरियर एंड माउथ के फॉर्म में होता है जो बक्कल कैविटी में ओपन होता है। इसमें ओपन हो रहा है, बक्कल कैविटी में ओपन होता है। सामान्यतः माउथ प्रोबोसिस व कॉन्ट्रैक्टाइल के मिडिल बॉडी के वेंट्रल सरफेस पर एक राउंडेड होल के फॉर्म में होता है जो कि लगातार खुलता बंद रहता है। देखिए इसको समझिए, सामान्यतः जो माउथ है वो प्रोबोसिस रीजन के कॉन्ट्रैक्टाइल मिडिल बॉडी, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्टाइल मिडिल पोर्शन है इसका, लाइक जो प्रोबोसिस रीजन है, जो प्रोबोसिस है इसके ठीक पीछे की साइड में यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से बेलेनोग्लासस आगे डायग्राम देखेंगे। यहाँ पर ये जो रीजन पाया जा रहा है इस रीजन से ही ये माउथ ओपनिंग होती है। तो यहाँ पर क्या है, प्रोबोसिस व कॉन्ट्रैक्टाइल के मिडिल बॉडी के वेंट्रल सरफेस, और वेंट्रल मतलब दो सरफेस है इसका, डॉर्सल मतलब ऊपर, वेंट्रल मतलब नीचे, वेंट्रल मतलब नीचे, निचली सरफेस पर एक राउंडेड होल, एक गोलाकार यहाँ पर होल होगा, छेद होगा, ठीक है, के फॉर्म में होता है जो कि लगातार खुलता बंद रहता है। ये क्या करता है, कॉन्ट्रैक्टाइल मसल्स यहाँ पर पाई जाएंगी जो कि बार बार क्या करेंगी, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करने के बाद में इसको खोलेंगी और बंद करेंगी इस ओपनिंग को, जिसके कारण ही वाटर अंदर की तरफ फिल होता है या जाता है, एंटर करता है।
लाइन से लिखा हुआ है बक्कल कैविटी कॉलर रीजन में एक स्मॉल साइज की कैविटी के फॉर्म में होता है, यानी कि जो बक्कल कैविटी है वो कॉलर रीजन में, आपको पता है इसमें तीन रीजन पाए जाते हैं, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक। तो जो बक्कल कैविटी है वो कॉलर रीजन में, ठीक है, स्मॉल साइज की कैविटी के फॉर्म में होता है, ज्यादा बड़ी कैविटी नहीं होती, बहुत ही स्मॉल साइज की कैविटी यहाँ पर पाई जाती है, जिसके अगले सिरे पर इसकी भित्ति से स्मॉल आउटग्रोथ डेवलप होती है। ठीक है, अगले सिरे पर क्या होगा, एक आउटग्रोथ डेवलप हो जाती है, जिसे बक्कल डायवर्टिकुलम कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं, बक्कल डायवर्टिकुलम कहते हैं। लाइक यहाँ पर ये देखिए, तो यहाँ पर आपको मैं दिखाना का प्रयास ये कर रहा हूं, अभी मैं आगे फिर बताऊंगा, लेकिन ये थोड़ा डायग्राम यहाँ पर बनाओ उसको समझ लो। ये वाला जो रीजन है, ये वाला जो रीजन है बेटा, इसको हम लोग बोल रहे हैं प्रोबोसिस, इस रीजन को हम लोग बोल रहे हैं प्रोबोसिस। और ये वाला देखो छेद यहाँ पर आपको दिख रहा है पोर, ये आपका कहला रहा है माउथ, और ये पीछे की तरफ फेरिंग्स है, और ये बक्कल कैविटी है। ये क्या है, ये बक्कल कैविटी। बक्कल कैविटी यहां से लेकर के यहां तक छोटा सा पोर्शन है, ठीक है। फिर मैंने बताया बक्कल कैविटी जो है वो आगे की तरफ, ये देखो आगे की तरफ क्या कर रहा है, आगे की तरफ यहाँ पर एक स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहा है, उभारनुमा आउट ग्रोथ बना रहा है, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, बक्कल डायवर्टिकुलम। इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, बक्कल डायवर्टिकुलम। इसको हम लोग स्टोमोकॉर्ड के नाम से भी जानते हैं, इसको हम लोग स्टोमोकॉर्ड के भी क्या नाम से भी बेटा इसको जानते हैं। तो जो बक्कल डायवर्टिकुलम है वो एक्चुअल में क्या है, वो एक्चुअल में यहाँ पर जो बक्कल कैविटी है इसी का ही अगले सिरे पर उभारनुमा आउट ग्रोथ बना रहा है बक्कल कैविटी। लाइक ये बक्कल कैविटी है और इसके आगे देखो यहाँ पर उभारनुमा रचना बन गई, इसी को बक्कल डायवर्टिकुलम कह रहे हैं, राइट। तो अभी देखते हैं आगे, देना से देखिए लिखा हुआ स्टार्टिंग में साइंटिस्ट द्वारा बक्कल डायवर्टिकुलम को, यही जो बक्कल डायवर्टिकुलम है उसको, ना कि प्रोबोसिस रीजन को, राइट। तो बक्कल डायवर्टिकुलम को बेलेनोग्लासस का नोटोकॉर्ड मानते थे। ओहो, तो यहाँ पर जो बक्कल डायवर्टिकुलम है साइंटिस्ट, ये देखो लग भी रहा है कि हाँ यहाँ से राइज हुआ है और ये पीछे की तरफ जा रहा है, राइट। ये देखिए ये पीछे की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पर ये कुछ साइंटिस्ट ऐसा मानते थे कि ये जो उभारनुमा रचना है ये थोड़ी दूर पर जाकर के खत्म हो रही है और ये एक्चुअल में क्या है, ये एक्चुअल में इसका नोटोकॉर्ड है, जो कि ऐसा नहीं है। आज के समय में जो साइंटिस्टों ने ज्यादा स्टडी किया है तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई साहब ये नोटोकॉर्ड नहीं है बल्कि डाइजेस्टिव सिस्टम का ही एक पोर्शन माना जाता है, राइट। तो यहाँ पर लिखा हुआ है बेलेनोग्लासस का नोटोकॉर्ड मानते थे तथा इसके इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर के आधार पर इसे सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा के सदस्यों को phylum chordata में रखा गया था, ठीक है। लेकिन यह स्पष्ट है कि यह स्ट्रक्चर रियल नोटोकॉर्ड नहीं है। ये रियल स्पष्ट हो चुका है कि ये जो स्ट्रक्चर रियल नोटोकॉर्ड नहीं है। तो मैंने क्या बताया, मैंने बताया कि स्टार्टिंग में जो साइंटिस्ट थे वो बक्कल डायवर्टिकुलम को बेलेनोग्लासस का नोटोकॉर्ड मानते थे, राइट। तथा इसके इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर के आधार पर, यानी कि जो इसका इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर है उसके बेसिस पर इन एनिमल्स को फाइलम हेमिकॉर्डेटा में रखा गया।
ठीक है। और इस फाइलम हेमिकॉर्डेटा को उठा करके कहां रख दिया गया? phylum chordata में, यानी कि सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा को उठा करके रख दिया गया, कहां रख दिया गया? phylum chordata में। लेकिन आज पता चल रहा है कि ये स्ट्रक्चर इनकम्प्लीट है और ये रियल नोटोकॉर्ड नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक डाइजेस्टिव सिस्टम का ही पोर्शन है, पार्ट है, राइट। चलिए सेकेंड पॉइंट यहां पर हम लोग देखते हैं फेरिंग्स। फेरिंग्स क्या है इसके बारे में समझिए, इसको हिंदी में कहते हैं ग्रास नाल। तो यहां पर लिखा हुआ है इसमें बक्कल कैविटी का पोस्टीरियर एंड फेरिंग्स द्वारा कवर्ड रहता है, यानी कि जो बक्कल कैविटी का पिछला भाग है, पिछला पोस्टीरियर पार्ट है, वो कवर्ड रहता है किससे? फेरिंग्स के द्वारा। ये देखिए, ये मैं बार बार डायग्राम पे इसलिए आपको लेकर के चल रहा हूं क्योंकि थ्योरी प्लस डायग्राम आप जब देख रहे हैं ना तो आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा। तो इसे मैंने थोड़ा सा क्रॉप भी किया है डायग्राम को, बहुत ज्यादा इसमें घिचपिच लिखा हुआ था, मैंने उसको सही किया कल रात में बैठ करके, इसीलिए थोड़ा टाइम लग गया। तो ये जो बक्कल कैविटी है, इस बक्कल कैविटी के जस्ट पीछे वाला ये जो रीजन है, ये जो रीजन है ये कहला रहा है फेरिंग्स, ठीक है ना। और इस फेरिंग्स में यहां पर गिल्स पाई जा रही हैं, गिल स्लिट्स प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। चलिए तो थ्योरी देखते हैं तभी समझ में आएगा पूरा। तो क्या लिखा इसमें, बक्कल कैविटी का पोस्टीरियर एंड फेरिंग्स के द्वारा कवर्ड रहता है। एलिमेंट्री कैनाल का यह पार्ट ट्रंक के ब्रोंकियल रीजन में अरेंज रहता है। एलिमेंट्री कैनाल का ये जो पार्ट है ये कहां अरेंज रहता है? ट्रंक के ब्रोंकियल रीजन में ये अरेंज रहता है। इंटरनली फेरिंग्स का इनर पार्ट, यानी आंतरिक रूप से फेरिंग्स का जो आंतरिक भाग है, इनर पार्ट है, कुछ आउट ग्रोथ की प्रेजेंस के कारण वेंट्रल पार्ट व डॉर्सल पार्ट में डिवाइड रहता है। तो आंतरिक रूप से अगर आप इसको देखेंगे, इस फेरिंग्स को देखेंगे, तो वहां पर क्या हो रहा है, इनर पार्ट में आउट ग्रोथ प्रेजेंट हो रहा है, ठीक है, जिसके कारण ही बेलोनोग्लासस जो है वो वेंट्रल सरफेस और डॉर्सल सरफेस में डिवाइड रहता है। तो यहां पर ये देखिए, अगर आप फेरिंग्स को देखें, यहीं से आप देखिए तो यहां से आउटग्रोथ डेवलप होना स्टार्ट हो गई, राइट, ये देखिए, और यहां पर कुछ और डेवलपमेंट हो गया, ये देखिए, ये उभारनुमा रचना। तो आंतरिक रूप से यहां पर कहीं कहीं पर उभारनुमा रचनाएं पाई जा रही हैं, जिस कारण इसका जो बॉडी है वो वेंट्रल पार्ट और डॉर्सल पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो ये जो इधर वाला पोर्शन है, ये वाला, ये वेंट्रल पार्ट कहलाता है, और ये ऊपर वाला जो पोर्शन है इसको हम लोग डॉर्सल पार्ट कहते हैं, ठीक है, या डॉर्सल सरफेस कहते हैं या वेंट्रल सरफेस कहते हैं। चलिए लाइन से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है फेरिंग्स का डॉर्सल पार्ट एक्सक्रीशन में तथा वेंट्रल पार्ट एब्जॉर्प्शन में सहायता करता है। तो जो डॉर्सल पार्ट है वह एक्सक्रीशन में, बॉडी से जो भी पोर्शन आएगा, बॉडी में जो भी पोर्शन आएगा उसको बाहर की ओर निकाला जाएगा, लाइक वेस्ट मटेरियल को बाहर की ओर निकाल दिया जाता है। तो ये फेरिंग्स का डॉर्सल पार्ट से ये संभव है। और वेंट्रल पार्ट से क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, लाइक आपको पता है माउथ है तो माउथ से क्या होगा, वाटर वहां से एब्जॉर्ब किया जाएगा, ठीक है। फेरिंग्स के डॉर्सल फेरिंग्स के डोर्सल पार्ट में U shaped gill slits arrange रहती हैं, यानी कि जो डोर्सल पार्ट है उसमें यू शेप्ड गिल स्लिट्स पाई जा रही हैं, जिनके द्वारा गैसियस एक्सचेंज होता है तथा रेस्पिरेशन में सहायता करता है। तो आपने यहां पर देखा था कि जो फेरिंग्स का ये जो डोर्सल पार्ट है बेटा, इस डोर्सल पार्ट में ये देखिए ब्लैक कलर के यहाँ पर यू शेप कुछ स्ट्रक्चर बने हुए हैं। ये जो यू शेप स्ट्रक्चर है ना, इसको हम लोग बोल रहे हैं गिल स्लिट, ठीक है, यानी कि skeletal rod of gill slit इसको हम लोग बोल सकते हैं। और इसका मेन फंक्शन क्या है, exchange of gases, that means gaseous exchange यहां पर कराना, गैसेस का एक्सचेंज कराना इसका main function. Like carbon dioxide को बॉडी से निकालेगा और ऑक्सीजन को इनहेल कर लेगा, वाटर से एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। तो इसका मेन फंक्शन हो गया गैसियस एक्सचेंज करना। और ये कहां पाया जा रहा है, ये गिल स्लिट्स कहां पाए जा रहे हैं, फेरिंग्स के डोर्सल रीजन में। सारा का सारा थ्योरी में लिखा हुआ है। फिर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फेरिंग्स के वेंट्रल पार्ट में सीलिया पाए जाते हैं, जिसकी सहायता से इस पार्ट में फूड को कलेक्ट किया जाता है। तो जो वेंट्रल पार्ट है, इस वेंट्रल पार्ट में ये देखिए यहाँ पर ये सीलिया लाइक स्ट्रक्चर लाइक पाए जा रहे हैं, इस तरीके से स्मॉल सीलिया पाए जा रहे हैं। जो भी फूड मटेरियल यहाँ पर आएगा वाटर के थ्रू, ठीक है, स्ट्रिंग्स के फॉर्म में एक्चुअल में आता है फूड मटेरियल, तो फूड मटेरियल को यहाँ पर ट्रैप कर लिया जाएगा, यहां से वाटर ऊपर की ओर जाएगा, यहां पर गैसियस एक्सचेंज होगा और अगेन वाटर को बैक साइड भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस कैसे हो रहा है ये अभी हम लोग आगे देखेंगे। फिर इसके बाद में देखिए यहाँ पर थर्ड हेडिंग पड़ी हुई है इसोफेगस। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है यह फेरिंग्स में स्थित गिल स्लिट्स के आखिरी जोड़े के पीछे अटैच रहता है। कहां अटैच रहता है? आखिरी जोड़ा जो लास्ट जोड़ा है, लास्ट पेयर है, उसके बैक साइड में ये अटैच रहता है। इसोफेगस अपने पिछले भाग में पतली नलिका के रूप में होता है जो लास्ट में इंटेस्टाइन के साथ जुड़ जाता है। तो इसोफेगस क्या है, बैक साइड में एक थिन वॉल या थिन ट्यूब के फॉर्म में प्रेजेंट रहता है जो कि लास्ट पोर्शन में इंटेस्टाइन के साथ ही जुड़ता है। तो इंटेस्टाइन यहां पर क्या कह रही है, इंटेस्टाइन देखते हैं। तो इंटेस्टाइन कह रही है कि सर बेलेनोग्लासस की एलिमेंट्री कैनाल का यह पार्ट ट्रंक के हिपेटिक रीजन में अरेंज रहता है, यानी कि ट्रंक मतलब धड़। तो बेलेनोग्लासस का जो इंटेस्टाइन है, ठीक है, वो कहां पाया जा रहा है, ट्रंक रीजन में पाया जा रहा है, धड़ वाले रीजन में पाया जा रहा है। और जो हिपेटिक रीजन है, धड़ का जो हिपेटिक रीजन है वहां पर प्रेजेंट है। तो आप लोगों ने बेलेनोग्लासस का स्ट्रक्चर देखा था, राइट, ये देखिए। तो यहां पर आप देखेंगे कि जो इसका इंटेस्टाइन वाला पोर्शन है वो हिपेटिक रीजन में, ये हिपेटिक रीजन में इंटेस्टाइन वाला पोर्शन पाया जाता है, ठीक है।
ऑनलाइन क्लासेस में ये एक बहुत अच्छी बात रहती है कि जो भी डायग्राम बना हुआ है उस पर हम लोग दौड़ सकते हैं, पहुंच सकते हैं। ऑफलाइन क्लासेस में डायग्राम ये अगर आज बनाया होता तो कल आपको नहीं पता चलता, आपसे कहते कॉपी खोलो, तो यहाँ पर आपको तुरंत लेके समझा दिया। ये अच्छा लग रहा है मुझे, काफी सहायता आप लोगों को मिलेगी, मुझे भी अच्छा लग रहा है पढ़ाने में। वेल, तो क्या लगा, हिपेटिक रीजन में अरेंज रहता है। इंटेस्टाइन की हिपेटिक रीजन की डोर्सल सरफेस पर राउंडेड आउटग्रोथ की कुछ सरफेस प्रेजेंट रहती है, यानी कि इंटेस्टाइन की हेपेटिक रीजन में, ठीक है, इसकी डोर्सल सरफेस पर, कहां पर, डोर्सल सरफेस पर राउंडेड आउटग्रोथ की कुछ क्या पाई जा रही है, स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट रहती हैं, जिन्हें हेपेटिक सिका कहते हैं। जिन्हें क्या कह रहे हैं, हेपेटिक सिका कहते हैं। तो वहां पर कुछ उभारनुमा रचनाएं जो पाई जा रही थी, ये देखिए, ये वाली जो कुछ रचनाएं पाई जा रही हैं उभारनुमा, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, हेपेटिक सिका बोल रहे हैं, ठीक है, इन्हें हेपेटिक सिका कहते हैं। आगे लिखा हुआ है पोस्ट हेपेटिक रीजन में इंटेस्टाइन, पोस्ट हेपेटिक रीजन में इंटेस्टाइन एक थिन ट्यूब के फॉर्म में होती है जिसकी इनर सरफेस पर अनेक सीलिया पाए जाते हैं। जिसकी इनर सरफेस पर क्या पाए जा रहे हैं, मेनी फॉर्म के सीलिया, मेनी फॉर्म में सीलिया यहाँ पर प्रेजेंट है। चलिए, इनर सरफेस पर किसकी, इंटेस्टाइन। लास्ट जो इसका पोर्शन है वो है एनस। एनस देखिए क्या कह रहा है, एलिमेंट्री कैनाल अपने पोस्टीरियर एंड पर एक गोलाकार छिद्र के रूप में ओपन होता है। जो एलिमेंट्री कैनाल है अपने बैक साइड में एक गोलाकार राउंडेड, ठीक है, पोर के फॉर्म में ओपन होता है जिसे एनस कहते हैं। ट्रंक के एंड पर, यानी कि जो ट्रंक है, एंड मतलब होता है छोर, जो यानी कि ट्रंक का छोर है उस पर, ट्रंक के एंड पर एक छिद्र स्थित होता है जिसके चारों ओर स्फिंक्टर मसल्स, स्फिंक्टर मसल्स क्या होती हैं आप लोगों को पता होना चाहिए। स्फिंक्टर कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इस प्रकार की मसल्स होंगी कि किसी रीजन को टाइटली हेल्ड करके रखेंगी और समय आने पर उसको रिलैक्स भी कर देती हैं। तो जो एनस का है पोर्शन, लाइक एनस पोर्शन है, वहां पर स्फिंक्टर मसल्स पाई जाती हैं। या जो यूरेथ्रल पोर है, यूरेथ्रल पोर जहां से यूरिन एक्सक्रीट होता है बॉडी से, वहां पर भी स्फिंक्टर मसल्स पाई जाती हैं। इनका मेन फंक्शन होता है कि ये क्या करती हैं, ये टाइटली हेल्ड कर लेती हैं उस पोर्शन से, और उस पोर्शन को इतना हेल्ड करके रखती है कि वहां से कोई भी पोर्शन तब पास आउट होगा जब आप चाहेंगे, ठीक है। और ये हमारे कंट्रोल में मसल्स होती है, ठीक है। मसल्स तीन टाइप की होती हैं, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। तो ये हमारे कंट्रोल वाली मसल्स है स्फिंक्टर मसल्स। और स्फिंक्टर जो है ये एकदम रिबन लाइक होती है। रिबन कहने का मतलब लाइक जो गर्ल्स होती हैं वो अपनी जो चोटी करती हैं उसमें जो रिबन लगा लेती हैं, बिल्कुल उसी तरीके से। तो उस रिबन का क्या मतलब होता है, किसी चीज को टाइट करना, तो उसी के तरीके से काम करता है स्फिंक्टर मसल्स, ठीक है।
प्रगति जी, हाँ बोलिए बेटा।
सर, हमको पूछना था, डाइजेस्टिव सिस्टम में सीलिया क्यों पाया जा रहा है? वो तो एनस में होना चाहिए ना।
डाइजेस्टिव सिस्टम में सीलिया एनएस में क्यों होगा?
बैक कीजिए ना, बता रहे हैं।
अच्छा, बैक में सीलिया वहां पर इसलिए पाए जा रहे हैं क्योंकि जो भी फूड मटेरियल वहां पर गया है, वेस्ट मटेरियल, उसको ट्रैप कर लिया जाएगा। ठीक है, फूड मटेरियल के थ्रू में जो वेस्ट मटेरियल गया उसको ट्रैप किया जाता है।
हाँ।
और इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है आप लोगों को पता है कि बहुत ही प्रिमिटिव टाइप का है। और सीलिया क्या करता है? सीलिया मूवमेंट करता है। आपको पता होना चाहिए सीलिया क्या करता है, सीलिया मूवमेंट करता है।
यस सर।
तो जो वेस्ट मटेरियल रहेगा उसको मूवमेंट के थ्रू, मूवमेंट के द्वारा क्या किया जाएगा, बैक साइड में धीरे धीरे पहुंचाया जाता है और एनएस के थ्रू उसको निकाल दिया जाता है। ठीक है,
हमको लगा लाइक जैसे पैरामीशियम में ये होता है ना, इसका ये उत्सर्जन होता है।
नहीं, paramecium are the unicellular organism.
हाँ, वो तो यूनिसेलुलर हो गया ना।
Paramecium एक कोशिकीय है, ये इंटेस्टाइन है, इंटेस्टाइन के इनर सरफेस पर, यानी कि जो इंटेस्टाइन है ना, ये जो इंटेस्टाइन है इसकी आंतरिक भित्ति पर सीलिया पाए जा रहे हैं।
ये भी तो प्रिमिटिव है।
ठीक है, हाँ, आंतरिक भित्ति पर सीलिया पाए जा रहे हैं।
ओ अच्छा अच्छा।
तो जो भी फूड पार्टिकल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तो ये सीलिया क्या करेगा, ये मूवमेंट करेगा, लाइक इधर मूवमेंट करेगा, इधर मूवमेंट करेगा, इस तरीके से। ये जो सीलिया है ये मूव करेगा, इधर करेगा, फिर इधर करेगा मूव, तो सारे के सारे सीलिया मूव करेंगे, जिसके कारण यहाँ पर जो वेस्ट मटेरियल है वो आगे पीछे होकर के धीरे धीरे बॉडी के बाहर निकल जाता है, इसीलिए यहाँ पर सीलिया पाए जा रहे हैं।
यानी जो भी वेस्ट मटेरियल होगा वो सब एनस तक ले जाएगा
हाँ बिल्कुल, और एनएस से बॉडी के बाहर एक्सक्रीट कर दिया जाता है।
सीलिया।
आपको पता ना कि हेमिकॉर्डेटा बहुत ही प्रिमिटिव टाइप का ऑर्गेनिज्म है, यहाँ पर पेरिस्टालसिस मूवमेंट होता है लेकिन बहुत ही कम होता है, प्रिमिटिव टाइप का होता है, नॉर्मल।
हाँ, प्रिमिटिव होने का एक रीजन हो सकता है क्या कि मैरीन वाटर में रहते हैं, बरोज में रहते हैं।
प्रिमिटिव होने का रीजन ये है कि इवोल्यूशन शुरू हुआ है। प्रिमिटिव होने का मतलब ये नहीं कि मैराइन वाटर में रहता है, मैराइन वाटर में व्हेल मछली भी तो रहती है, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा है।
हाँ, ये भी है।
भाई थोड़ा सा दिमाग लगाइए, प्रिमिटिव होने का मतलब ये नहीं है कि वो मैराइन वाटर में रहता है, प्रिमिटिव होने का मतलब है कि इवोल्यूशन हुआ है,
हाँ।
और इवोल्यूशन हमेशा प्रिमिटिव से ही हुआ है, जो लोअर है वहीं से ही हायर का फॉर्मेशन हुआ है। ठीक है, तो प्रिमिटिव होने का मेन रीजन यही है कि इसका जब इवोल्यूशन हुआ होगा, ठीक है, इसका जब इवोल्यूशन हुआ होगा तो ऐसा ही बना होगा, और ये किसी ना किसी का एंसेस्टर रहा होगा या इसका कोई एंसेस्टर रहा होगा बेलेनोग्लासस का। भाई आज जो इवोल्यूशन हायर लेवल का हम लोग देख रहे हैं, वो हम लोग कहते हैं ना कि पानी से ही विकास हुआ है पृथ्वी पर।
Yes sir.
Real बात है, जो हमारी फिशेज हैं वो एंसेस्टर है, हमारी फिशेज को एंसेस्टर ऑफ ह्यूमन बीइंग कहा जाता है।
हम्म।
इवोल्यूशन में आप लोग पढ़ेंगे बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम लोगों से मैच करती हैं फिशेज की, राइट। तो इवोल्यूशन रीजन होता है प्रिमिटिव होने का, ना कि कहीं रहना। तो जहां पर वो रह रहा है वहां पर और भी ऑर्गेनिज्म पाए जा रहे हैं, लेकिन वो वेल डेवलप है। तो स्फिंक्टर मसल्स पाई जाती है जिसके कारण यह मसल्स एनल पोर के ओपनिंग व क्लोजिंग को कंट्रोल करती है।
तो देखिए यहाँ पर जो बेलेनोग्लासस है इसके एंटीरियर एंड पर ये राउंडेड स्ट्रक्चर पाया जा रहा है। इस राउंडेड स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं प्रोबोसिस। क्या बोलते हैं? प्रोबोसिस। और इसके अंदर जो ये जो सीलोम है इसको हम लोग बोलेंगे प्रोबोसिस सीलोम। तो बाहर की ओर जो स्ट्रक्चर ये पाया जा रहा है राउंडेड, इसको प्रोबोसिस बोल रहे हैं। और इसके अंदर एक कैविटी पाई जा रही है, इस कैविटी को हम लोग बोलते हैं प्रोबोसिस सीलोम, राइट। अब ये जो प्रोबोसिस रीजन है या इसका जो पूरा बॉडी है बेलेनोग्लासस का, ये एपिडर्मिस के थ्रू घिरा रहता है, ठीक है। और इस प्रोबोसिस में आप देखिए कुछ मसल्स पाई जा रही हैं। अगर इसका इंटरनल स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं तो कुछ मसल्स पाई जा रही हैं जिसको लॉन्गिट्यूडनल मसल्स फाइबर के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये जो प्रोबोसिस है, इस प्रोबोसिस के ठीक थोड़ा सा बैक साइड में पीछे की ओर यहां पर एक राउंडेड गोलाकार संरचना पाई जाती है, ओपनिंग, जिसकी वेंट्रल सरफेस पर हम ये कह सकते हैं कि जो स्ट्रक्चर है इस प्रोबोसिस के वेंट्रल सरफेस पर, कहां पर? वेंट्रल सरफेस पर एक गोलाकार संरचना पाई जा रही, ओपनिंग पाई जा रही है, जिसको हम लोग माउथ कह रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? माउथ बोलते हैं। ये जो माउथ है, इस माउथ के जस्ट ऊपर अगर आप देखें, इस माउथ के जस्ट ऊपर अगर आप देखें तो यहां पर एक और स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर है और ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है, इसको हम लोग बोल रहे हैं प्री ओरल सीलियरी बॉडी। ये जो प्री ओरल सीलियरी बॉडी है ना, ये प्री ओरल सीलियरी बॉडी, ये जब वाटर यहां से इंटर करता है तो उस वाटर को ये क्या करता है? टेस्ट करता है, राइट। तो जो प्री ओरल सिलियरी बॉडी है ये वाटर के एंट्री को टेस्ट करता है। That means इसके अंदर जो फूड पार्टिकल गया है साथ में वो सही है या सैंड पार्टिकल गया है वही है या फूड पार्टिकल गया है वो है। अगर फूड पार्टिकल भी गया है तो स्ट्रिंग्स के फॉर्म में यहाँ पर बन जाएगा। अभी हम लोग फूड मैकेनिज्म देखेंगे, फूड फीडिंग और डाइजेशन का मैकेनिज्म आगे समझेंगे तो वहां पर बताऊंगा मैं। फिर देखिए यहाँ पर आप थोड़ा सा और पीछे अगर इसके बैक साइड में आते हैं तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा? Buccal cavity. क्या मिलेगा? Buccal cavity. और आपको पता है बक्कल कैविटी में फूड आकर के रुकता है, लाइक माउथ जो आपका है, इस माउथ के, माउथ तो पूरा है ना, माउथ पूरा बोल रहे हैं, लेकिन अगर आप टीथ के पीछे अगर आप देखें, अपने दांतों के पीछे देखें और फेरिंग्स वाले रीजन के आगे यानी गले के आगे अगर आप देखें, दांतों के पीछे और गले के आगे वाला अगर आप पोर्शन देखें तो वहां पर एक छेद पाया जा रहा है, कैविटी पाई जा रही है, जहां पर टंग है, जहां पर टंग पाई जा रही है, वो टंग जो है वहां पर क्या है, इसको हम लोग बोल रहे हैं बक्कल कैविटी। ये जो टंग जहां पर हमारी पाई जा रही है इस पूरे रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं? Buccal cavity, right. तो जो बक्कल कैविटी है, यहां पर जो बक्कल कैविटी है इसके एंटीरियर एंड पर थोड़ा सा और आगे की तरफ आप देखेंगे तो एक उभारनुमा रचना पाई जा रही है। इस स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं बक्कल डायवर्टिकुलम। क्या बोलते हैं? बक्कल डायवर्टिकुलम, या इसको हम लोग बोलते हैं क्या? स्टोमोकॉर्ड, ठीक है। और यहीं से आप देख रहे हैं यहाँ पर स्ट्रक्चर एक और यहाँ पर अराइज हुआ ब्लैक कलर का, जिसको हम लोग हार्ट वेसल्स कहते हैं। ये ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम में देखेंगे। और ये जो स्टोमोकॉर्ड है, that means buccal diverticulum, इस बक्कल डायवर्टिकुलम के ऊपर एक और ग्रोथ नुमा रचना पाई जा रही है जिसको हम लोग बोल रहे हैं ग्लोमेरुलस, ठीक है। क्या बोल रहे हैं? ग्लोमेरुलस। अब देखिए ये पीछे की तरफ जहां पर माउथ वाला रीजन पाया जा रहा है, इस रीजन को हम लोग बोलते हैं कॉलर कॉर्ड, यानी कि कॉलर रीजन बोलते हैं। या यहाँ पर ये जो कॉलर रीजन है, इस कॉलर रीजन में ये जो स्ट्रक्चर पाया जा रहा है टोटल, इसको हम लोग बोल रहे हैं कॉलर कॉर्ड। सो तो ये जो रीजन है, ये जो रीजन है, इसको हम लोग बोलते हैं कॉलर रीजन, और इस कॉलर रीजन में ये जो रीजन पाया जा रहा है इसको हम लोग बोलते हैं कॉलर कॉर्ड, राइट। अब इसको थोड़ा सा मैं इरेज करता हूं, चलो। तो जो बक्कल कैविटी है, इस बक्कल कैविटी के जस्ट थोड़ा सा पीछे अगर हम लोग चलें, ठीक है, तो यहां पर हमको फेरिंग्स वाला रीजन दिखाई देता है। कौन सा रीजन दिखाई दे रहा है? ये फेरिंग्स वाला, इसको फेरिंग्स बोल रहे हैं, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं ग्रसनी, ठीक है। और बक्कल कैविटी को मुख गुहिका, माउथ को हम लोग बोलते हैं मुख, है। तो यहां पर फेरिंग्स जो रीजन है, इस फेरिंग्स में आपको देखने को मिलेगा। एक्चुअल में फेरिंग्स में डेफिनेटली आपको ये पता होना चाहिए कि फेरिंग्स में यहाँ पर फूड आकर के एक्यूमुलेट होगा, इकट्ठा होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर जो वाटर आया है वो इसके डॉर्सल रीजन में जो यहाँ पर यू शेप, कैसे यू के आकार के U shaped skeletal rod of gill slits जो पाई जा रही हैं, उनसे यहाँ पर गैसियस एक्सचेंज होगा, ठीक है। और इसके ठीक नीचे फेरिंग्स के वेंट्रल सरफेस पर यहाँ पर मैंने बताया कि सीलिया पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? सीलिया पाए जाते हैं। अब फेरिंग्स जहां पर खत्म होता है, ये फेरिंग्स जहां पर खत्म उसका होता है, उसके ठीक पीछे यहाँ पर इसोफेजियल पैसेज पाया जाता है। That means oesophageal, oesophageal का मतलब ग्रास नाल, यानी ग्रसनी के ठीक पीछे पाया जाता है ग्रास नाल, तो इसोफेजियल पैसेज पाया जाएगा। और ग्रास नाल के जस्ट पीछे क्या होगा? इंटेस्टाइन यहां पर अटैच रहता है, क्योंकि आपको पता है कि जो फेरिंग्स है और जो इसोफेगस है, इसोफेगस डायरेक्ट खुल गया कहां पर? इंटेस्टाइन में। और आपको मालूम है कि इसोफेगस डायरेक्ट इंटेस्टाइन में नहीं खुलता है, कहां जाता है? स्टमक में। तो अगर हम वेल डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म के एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो आप कह सकते हैं सर वेल डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म के एलिमेंट्री कैनाल में जो वेल डेवलप्ड एलिमेंट्री, अभी अंजनी जी पूछते हैं, वेल डेवलप्ड जो एलिमेंट्री कैनाल होता है उसमें देखिए क्या होता है। लाइक हम लोगों में क्या हुआ, हम लोगों में माउथ पाया जाएगा, राइट। माउथ के बाद में बक्कल कैविटी आएगा, ये माउथ का ही पोर्शन है। माउथ के बाद में बक्कल कैविटी, बक्कल कैविटी के बाद में फेरिंग्स, ठीक है। फेरिंग्स के बाद में यहां पर पाया जाएगा इसोफेगस, इसोफेगस, इसोफेगस के बाद में यहां पर पाया जाएगा क्या बताओ भाई? इसोफेगस खुलता है स्टमक में, और स्टमक जो है वो इंटेस्टाइन में ओपन होता है, ठीक है। तो इतना समझ में आया। अब अगर मैं बात करूं, आपने जैसे कहा कि सर मुझे समझा दीजिए उस पोर्शन को, तो वो भी मैं पोर्शन यहाँ पर क्लियर कर दे रहा हूं, क्योंकि इसके बाद तो क्लास ऑफ है, कल ही मैं आपको पढ़ाऊंगा फूड फीडिंग मैकेनिज्म। देखिए हम लोग एनिमल्स की बात करते हैं, लाइक अपनी बात करें तो ये हम ह्यूमन है। डायग्राम यहाँ अच्छा नहीं बनना, लेकिन एक अच्छा डायग्राम बना सकते हैं हम।
लाइक ये हम लोग हैं, अरे
नहीं सर, कोई बात नहीं, मैं समझ लूंगी।
चलो ठीक, ये हम लोग हैं, हमें मालूम है यहाँ पर ये माउथ वाला रीजन है, ये ऊपर की तरफ जो है ये नेजल चैम्बर होता है, ह्यूमन फिजियोलॉजी में आपको बता रहा हूँ, ये वाला फेरिंग्स वाला रीजन होता है, यहां से ये इसोफेगस स्टार्ट होता है, ह्यूमन नहीं बल्कि कोई भी आप ऑर्गेनिज्म ले लीजिए, ठीक है। ये इसोफेगस मैंने वहां पर बताया कि इंटेस्टाइन में ओपन हो जाता है, वाई? क्योंकि वहां पर स्टमक नहीं पाया जा रहा है, कहां? बेलेनोग्लासस में, लेकिन हम लोगों में स्टमक पाया जाता है, तो ये स्टमक हो गया। स्टमक जो है ये इस तरीके से राउंडेड स्ट्रक्चर में आता है, नीचे की तरफ इंटेस्टाइन में खुलता है। ये जो पहला पोर्शन है इसी को हम लोग बोलते हैं डिओडेनम, जो सी के आकार का दिखाई देता है। ये डिओडेनम नीचे की तरफ आएगा, ये लार्ज स्मॉल इंटेस्टाइन ही चल रहा है, ये इलियम में आ जाएगा, सॉरी जेजुनम और then ileum, तो ये वाला पोर्शन इलियम आ गया, जेजुनम इलियम, तो डिओडेनम जेजुनम इलियम, तीन पोर्शन यहां पर होगा ये। फिर ये जो इलियम वाला पोर्शन है ये लार्ज इंटेस्टाइन में ओपन होने से पहले यहां पर एक स्वेलिंग लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, ये इस तरीके से यहां पर वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, और ये ऊपर की तरफ लाइक इस तरीके से होता है। आपके बुक में बना होगा अच्छे से, ठीक है, मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूं सिर्फ, ठीक है। तो ये वाला जो रीजन है, ये वाला रीजन, ये इसको हम लोग बोलते हैं सिकम, ये लार्ज इंटेस्टाइन हो गया। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट, 1 2 3, क्यों? क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स टाइप का भैया डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ पे पाया जा रहा है। यहाँ पर स्टमक भी है, यहाँ पर इसोफेगस भी है, यहाँ पर फेरिंग्स भी है, यहाँ पर बकल कैविटी भी है, सब कुछ यहाँ पर है, ठीक है। लेकिन अगर आप बेलेनोग्लासस को देखें यहाँ पर, तो यहां पर हमें पता नहीं कहां पे माउथ, माउथ तो दिख रहा है, लेकिन ये फिर हम जज नहीं कर पा रहे हैं कि इसके बाद में फेरिंग्स कितना दिया जाए, फेरिंग्स कितना दिया जाए, बकल कैविटी कितना दिया जाए, और फेरिंग्स के बाद में इसोफेगस कहां से जुड़ेगा, ये समझ नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये आपका प्रिमिटिव टाइप का है। और यहां पर मैंने बताया कि ये सिकम, ये लार्ज इंटेस्टाइन का पहला पोर्शन सिकम, और ये वाला कोलन रेक्टम होता है, और यहां पर ये रेक्टम कैनाल होता है। रेक्टम कैनाल जो होता है, रेक्टम कैनाल जो होता है, सॉरी रेक्टम होता है, और ये रेक्टम कैनाल रेक्टम कैनाल में खुलता है, और रेक्टम कैनाल आगे चल करके एनस में ओपन हो जाता है, ठीक है। तो ये ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का पोर्शन रहता है, ये ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का पोर्शन है। और अधिकतर मोस्ट ऑफ कॉर्डेट जितने भी हायर लेवल के हैं उनके अंदर इसी तरीके का डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है, राइट। तो इतना समझ में आया? तो ये एक अलग पोर्शन होता है, ठीक है।
हाँ सर, बहुत अच्छा।
ये आपने जो, मुझे पता है आपने जो डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा है वो बेटा अभी हायर लेवल का पढ़ा होगा 11th में, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ा है, इसलिए आप थोड़ा सा कंफ्यूज में थे। अभी आप ये समझ लीजिए कि जो बेलेनोग्लासस पढ़ रहे हैं इसका डाइजेस्टिव सिस्टम प्रिमिटिव टाइप का है।
हाँ सर।
सो यहाँ पर उतनी चीजें हमको मिल रही जितनी होनी चाहिए इसके इवोल्यूशन के बेसिस पर। देखिए फूड फीडिंग एंड डाइजेशन में हम लोग देख रहे हैं, इसमें देख रहे हैं कि जो बेलेनोग्लासस होता है ना, ये एक सिलियरी फीडर होता है, ठीक है। तो बेलेनोग्लासस एक सिलियरी फीडर होता है जो गिल स्लिट्स की सहायता से वाटर को फिल्टर करके अपना फूड फाइंड करता है, यानी कि जो गिल स्लिट्स हैं उसकी सहायता से वाटर को ये फिल्टर करेगा, और उस वाटर में जो फूड है उस फूड को क्या करेगा, फाइंड कर लेगा, मतलब रोक लेगा, पकड़ लेगा, कैप्चर कर लेगा, ठीक है। बेलेनोग्लासस का food micro organism, for example protozoans, comma larva and bacteria आदि होते हैं। ठीक है, तो इसका जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है कौन कौन है, मैंने बताया प्रोटोजोन्स जो होते हैं लाइक अमीबा, पैरामीशियम वगैरह वगैरह, और कुछ ऑर्गेनिज्म के लार्वा, ठीक है, और बैक्टीरिया आदि होते हैं। नया से यहाँ पर लिखा हुआ है फीडिंग के समय बेलिनोग्लासस के माउथ में इंटर करने वाला वाटर, फीडिंग के समय बेलिनोग्लासस के माउथ में इंटर करने वाला वाटर गिल स्लिट्स के सीलिया की सहायता से, गिल स्लिट के सीलिया की सहायता से फिल्टर होता है। ठीक है, तो ये जो मैकेनिज्म यहाँ पर लिखा हुआ है इस पे थोड़ा सा, इसकी थ्योरी पे थोड़ा सा फोकस दीजिए बच्चों, तभी आपको समझ में आएगा ये क्या कह रहा है। तो इसमें लिखा हुआ है कि फीडिंग के समय, जब भी फीडिंग करता है बेलिनोग्लासस, उसके समय माउथ में इंटर करने वाला वाटर गिल स्लिट की सहायता से फिल्टर होता है तथा इससे फाइंड होने वाले फूड पार्टिकल बक्कल कैविटी व फेरिंग्स में स्टोर कर लिए जाते हैं। कहां स्टोर किए जाते हैं? राइट डाउन, बक्कल कैविटी व फेरिंग्स। अभी इसको इंटेस्टाइन में नहीं भेजा गया। आपको पता है बक्कल कैविटी और फेरिंग्स क्या है? ये देखिए, ये वाला जो रीजन है ये बक्कल कैविटी कहला रहा है और ये वाला रीजन फेरिंग्स कहला रहा है और ये गिल स्लिट्स हैं। तो वाटर को यहां से फिल्टर किया जाएगा और जो इससे फूड पार्टिकल होगा उसको यहां पर स्टोर्ड कर लिया जाएगा, राइट। तो उसको कहां स्टोर किया गया? बक्कल कैविटी में स्टोर किया गया या फेरिंग्स वाले रीजन में स्टोर किया गया है। चलिए, स्टोर कर लिया जाता है। फिर देखिए आगे लिखा हुआ है माउथ द्वारा इंटर करने वाला वाटर एक स्पेशल पाथवे की सहायता से बक्कल कैविटी में इंटर करता है, यानी कि माउथ के थ्रू जो वाटर आ रहा है वो एक स्पेशल पाथवे, पाथवे मतलब रास्ता, एक स्पेशल रास्ते से बक्कल कैविटी में इंटर करता है, ठीक है, तथा इसी पाथवे द्वारा बक्कल कैविटी से बाहर निकलता है। यानी कि जिस पाथवे से वाटर अंदर आया उसी पाथवे से वाटर बाहर निकल जाता है, राइट। वाटर के साथ बॉडी में पहुंचने वाली ऑक्सीजन को रेस्पिरेशन में यूज कर लिया जाता है, यानी कि जो वाटर में डिसॉल्व ऑक्सीजन है, ठीक है, उसको रेस्पिरेशन में क्या कर लिया जाता है, यूज कर लिया जाता है। सामान्यतः वाटर में पाई जाने वाली फूड पार्टिकल्स म्यूसिलेज की सहायता से, वाटर में पाए जाने वाले फूड पार्टिकल म्यूसिलेज की सहायता से प्रोबोसिस की सरफेस पर एक थ्रेड फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं, ठीक है, जिसे फूड स्ट्रिंग्स कहते हैं। समझो, ये कह रहा है सामान्यतः वाटर में पाए जाने वाले फूड पार्टिकल, यानी कि जो फूड पार्टिकल हैं वो जो है ना म्यूसिलेज की सहायता से प्रोबोसिस की सरफेस पर, जो प्रोबोसिस है उसकी सतह पर एक थ्रेड फॉर्म में, एक धागे के रूप में अरेंज हो जाते हैं, ठीक है, जिसे फूड स्ट्रिंग्स कहते हैं, राइट। इस फूड स्ट्रिंग को प्रोबोसिस के बेस के पास, प्रोबोसिस जो है उसके आधार के पास स्थित प्री ओरल सीलियरी ऑर्गन, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, यानी कि जो प्री ओरल सीलियरी ऑर्गन है, ठीक है, इसके पास, ठीक है ना, के द्वारा टेस्ट किया जाता है। यानी कि जो प्री ओरल सिलियरी ऑर्गन है ये क्या कर रहा है, जो बॉडी के अंदर वाटर इंटर कर रहा है उसको ये क्या करता है, टेस्ट करता है, ठीक है। तथा फूड के फॉर्म में ना पाए जाने पर इस फूड स्ट्रिंग के फूड पार्टिकल को रिजेक्ट कर दिया जाता है। अगर फूड फॉर्म में ये फूड स्ट्रिंग नहीं पाया गया, जो स्ट्रिंग यहां पर बनेगा, जो कैप्चर किया जाएगा फूड वाटर से, वो अगर फूड फॉर्म में नहीं है, सैंड के फॉर्म में है, ठीक है, रेत के फॉर्म में है, तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है, बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है। तथा यह rejected food particle collar region में अरेंज हो जाते हैं, यानी कि जो कॉलर रीजन है बेलेनोग्लासस का, वहां पर क्या कर दिए जाएंगे, अरेंज कर दिए जाएंगे। फूड के फॉर्म में पाए जाने पर, अगर फूड के फॉर्म में स्ट्रिंग पाया गया, फूड स्ट्रिंग पाया गया, ठीक है, पाए जाने पर पार्टिकल एक म्यूसिलेज स्ट्रिंग के फॉर्म में माउथ से इंटर करके, ठीक है, म्यूसिलेज स्ट्रिंग्स के फॉर्म में, स्ट्रिंग मतलब एक धागा हम कह सकते हैं, एक लाइन हम कह सकते हैं, जो म्यूसिलेज का यहाँ पर बना हुआ है, स्ट्रिंग्स के फॉर्म में माउथ से इंटर करते हैं और लगातार पेरिस्टालसिस मूवमेंट, यानी कि इसके अंदर जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट हो रहा है, ठीक है, लगातार पेरिस्टालसिस मूवमेंट के द्वारा इंटेस्टाइन के हिपेटिक रीजन में पहुंच जाते हैं। यानी कि जो इंटेस्टाइन का हिपेटिक रीजन है वहां पर ये पहुंचते हैं, यानी कि हिपेटिक रीजन जो है इसके बॉडी में, वहां पर क्या होता है, ये फूड स्ट्रिंग पहुंचता है, राइट। और आपको पता है कि इसमें स्टमक तो पाया नहीं जाता है, तो क्या होगा आगे देखिए, पहुंच जाते हैं। मैंने ऐसे लिखा हुआ, इस रीजन में पाई जाने वाली हिपैटिक सीका, यानी कि यहां पर जो हिपैटिक सीका पाए जा रहे हैं, इस रीजन में जो हिपैटिक सीका पाए जा रहे हैं उसका अब मेन रोल हो गया। हिपैटिक सीका के फॉर्म में ग्लैंड्स होती हैं, क्या पाई जा रही हैं, ग्रंथियां पाई जा रही हैं, ग्लैंड्स होती हैं, जो स्पेशल टाइप के एंजाइम का सेक्रीशन करती हैं। तो यहां पर एक स्पेशल टाइप का एंजाइम सेक्रीट कर रही है, कौन, हिपैटिक सीका, ठीक है, जिनकी सहायता से फूड का डाइजेशन होता है, जिसकी सहायता से क्या होता है, फूड का डाइजेशन होता है। फिर देखिए आगे लिखा हुआ है, बेलेनोग्लासस की एलिमेंट्री कैनाल में फूड डाइजेशन की प्रोसेस पूर्ण रूप से ज्ञात नहीं है। यह भी बोल दिया गया कि बेलेनोग्लासस के एलिमेंट्री कैनाल में जो फूड डाइजेशन की प्रक्रिया हो रही है वो पूरी तरीके से इस प्रोसेस को अभी तक जाना नहीं गया है, इस प्रोसेस को अभी तक समझा नहीं जा पाया है, ठीक है।
सामान्यतः फूड डाइजेशन इंटेस्टाइन के अंदर होता है, यानी नॉर्मली अगर हम बात देखें तो जो फूड डाइजेशन हो रहा है मैकेनिज्म बेलेनोग्लासस के अंदर, वो कहाँ हो रहा है? इसके इंटेस्टाइन में ही हो रहा है, जिसमें हिपेटिक सीका द्वारा सेक्रीट एंजाइम की सहायता से, यानी कि जो हिपेटिक सीका है उसके द्वारा जो एंजाइम सेक्रीट हो रहा है उसकी सहायता से किया जाता है। फूड डाइजेशन होने के बाद बचे हुए undigested food particle alimentary canal में पहुंचने वाले सैंड पार्टिकल के साथ, यानी कि जो एलिमेंट्री कैनाल में सैंड पार्टिकल भी पहुंच गए उनके साथ एनस ओपनिंग द्वारा बाहर एक्सक्रीट कर दिए जाते हैं। जिस पोर्शन को या जिस मटेरियल को या जिस एक्सक्रीट मटेरियल को कास्टिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? कास्टिंग कहते हैं। तो कास्टिंग क्या होता है आपको पता है कि ये जो बेलेनोग्लासस है इस तरीके से बिल के अंदर पाया जाता है, राइट। ये एक पोर यहां पर है, एक पोर यहां पर है। मान लो इस साइड में माउथ है तो बेलेनोग्लासस का इस साइड में क्या होगा? एनस होगा, ठीक है। तो माउथ से जो भी यहाँ पर ये फूड डाइजेशन फीडिंग हो रहा है और जो एनस के थ्रू वेस्ट मटेरियल निकलता है वो यहाँ पर क्या है, इकट्ठा हो जाता है, इस तरीके से इकट्ठा होने लगता है। और जो ये पार्टिकल या ये जो पोर्शन इकट्ठा हुआ है इसको हम लोग बोलते हैं कास्टिंग। क्या बोलते हैं? कास्टिंग, ठीक है। तो जो कास्टिंग है ये कहाँ पाया जा रहा है? एनल पोर के पास में पाया जा रहा है, जो कि इसका बिल का एनल पोर है वहां पर ये पाया जा रहा है, राइट। और वहां पर काफी मात्रा में इकट्ठा रहता है, जिसके कारण इसका जो एक एंड है, हम ये बोल सकते हैं, जिसके कारण इसका जो एनल पोर का जो एंड है, लाइक जहां पर बिल का बरो के एनल पोर का जो एंड है वो रंध जाता है, मतलब हल्का हल्का धुंधला हो जाता है। तो हम ये कह सकते हैं एक पोर खुला रहता है और दूसरा पोर बंद रहता है, लेकिन दूसरे पोर की तरफ ये एनएस के फॉर्म में, एनएस के रूप में, सॉरी एनएस के थ्रू ये क्या किया रहता है, अपने ओपनिंग पे रहता है और जो भी वेस्ट मटेरियल होता है वो बिल के बाहर यहाँ पर एक्सक्रीट करता रहता है, ठीक है। इस तरीके से फूड फीडिंग मैकेनिज्म का हम लोगों ने प्रोसेस समझा है, थ्योरेटिकल प्रोसेस समझा है। अब थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग प्रैक्टिकल देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ डायग्राम बना हुआ है, इस डायग्राम के ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए। तो देखिए पूरा का पूरा जो डायग्राम बना हुआ है ये इसके एंटीरियर रीजन का बना हुआ है, ठीक है। कहाँ का बना हुआ है? एंटीरियर रीजन का बना हुआ है। ये जो पोर्शन है, ये वाला, ये जो आगे की तरफ है, ये पोर्शन आपको दिख रहा है, ये सूंड की तरीके से जो आपको दिख रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं प्रोबोसिस। एक्चुअल में सूंड ही इसको बोलते हैं। तो ये वाला जो रीजन है, ये वाला, ये रीजन क्या कहला रहा है? प्रोबोसिस कहला रहा है, ठीक है, सूंड कहला रहा है। इसको इसलिए हाईलाइट कर रहा हूं कि अलग से आपको दिखता रहे। ये कौन सा रीजन है? प्रोबोसिस रीजन है, राइट। तो इस प्रोबोसिस रीजन में हो क्या रहा है, देखिए इस प्रोबोसिस रीजन में जो फूड पार्टिकल है वो स्ट्रिंग्स के फॉर्म में बनता हुआ जा रहा है। कैसे भाई? ये माउथ रीजन है, ठीक है, ये कौन सा रीजन है? माउथ रीजन है। इस रीजन से क्या होगा, इस रीजन से क्या होगा, वाटर अंदर की तरफ इंटर करेगा, राइट। वाटर अंदर की तरफ आया, अंदर की तरफ जाने से पहले आपको पता है कि इसके प्रोबोसिस रीजन में माउथ के पास में ही एक और स्ट्रक्चर पाया जाता है। माउथ के पास में एक और स्ट्रक्चर पाया जाता है, जिस स्ट्रक्चर को यहां पर क्या नाम दिया गया है, Pre oral ciliary organ. अब प्री ओरल सिलियरी ऑर्गन का मेन फंक्शन क्या होता है कि जो भी वाटर बेलेनोग्लासस के माउथ के थ्रू इसके बॉडी में एंटर करता है ना बेटा, उसको ये टेस्ट करता है। क्या करता है? टेस्ट करता है। और टेस्ट करने के बाद में जो इसके अंदर फूड पार्टिकल होता है उसको ये कैप्चर कर लेता है। और कैप्चर करने के बाद में यहाँ पर एक स्ट्रिंग्स के फॉर्म में, लाइक ये इस तरीके से फूड पार्टिकल, ये जो फूड पार्टिकल है ब्लैक कलर का जो दिख रहा है, इस तरीके से एक स्ट्रिंग के फॉर्म में, एक लाइन के फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं और इसमें म्यूकस रहता है। अब अगर ये फूड पार्टिकल जांचा गया कि हाँ ये फूड पार्टिकल है, तब क्या होगा, इसको बॉडी के अंदर एंट्री मिलेगा। लेकिन अगर ये फूड पार्टिकल नहीं माना गया, ठीक है, अगर ये प्री ओरल सिलियरी ऑर्गन के द्वारा जब इसको टेस्ट किया जाएगा और ये फूड पार्टिकल नहीं है, तो उसको क्या कर दिया जाएगा, जो कॉलर रीजन है ये वाला, ये जो कॉलर रीजन है, इस कॉलर रीजन में इसको क्या कर दिया जाता है, स्टोर्ड कर दिया जाता है। ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है रिजेक्टेड फूड पार्टिकल, ठीक है, यानी कि जो रिजेक्टेड फूड पार्टिकल है उसको कॉलर रीजन में क्या कर दिया गया, एकत्रित कर दिया गया। और ये रिजेक्ट क्यों किया गया आपको पता है, क्योंकि ये फूड पार्टिकल नहीं है लेकिन सैंड पार्टिकल है, जिसके कारण यहां पर ये स्ट्रिंग के फॉर्म में बन तो गया था, जब इसको यहां पर जज किया गया, टेस्ट किया गया, तो उसको यहीं पर रोक लिया गया। अगर ये पार्टिकल रिजेक्टेड ना होते, that means food के फॉर्म में ही होते, तो क्या होता, इसको अंदर की तरफ क्या किया जाता, भेज दिया जाता। और जो वाटर यहां से जा रहा है, जो वाटर भी यहां से जा रहा है, यहां पे जो आपको पता है पीछे की तरफ क्या पाई जा रही है, गिल स्लिट्स। तो गिल स्लिट्स में भी अगर कोई मान लीजिए फूड पार्टिकल पहुंच गया जो यहां से बच गया है, कैप्चर नहीं किया जा पाया, तो यहां पर गिल स्लिट्स में उसको क्या किया जाएगा, ऑक्सीजन ले लिया जाएगा, वाटर निकाल दिया जाएगा इसी पाथवे के थ्रू, और क्या होगा, फूड पार्टिकल को फेरिंग्स में ही रोक लिया जाता है। ठीक है, फूड पार्टिकल को कहां रोक लिया जाता है, फेरिंग्स में ही रोक लिया जाता है, या बक्कल कैविटी में इसको एकत्रित किया जाता है। तो कहने का अर्थ यह है कि यहां से जो food and feeding mechanism process हो रहा है उसमें buccal cavity, pharynx, gill slits, pre oral ciliary organ और आपका प्रोबोसिस और ये कॉलर, ये सारा का सारा पार्ट क्या करता है, इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। प्रोबोसिस क्या करता है, प्रोबोसिस यहां पर फूड पार्टिकल को लीनियर फॉर्म में अरेंज करेगा। प्रीओरल सिलियरी ऑर्गन क्या करता है, माउथ के थ्रू जो भी से जो भी यहाँ से वाटर अंदर की तरफ जाएगा, इसमें जो फूड पार्टिकल होगा उसको ये कैप्चर करेगा और म्यूकस स्ट्रैंड का फॉर्मेशन, म्यूकस स्ट्रैंड के फॉर्मेशन के थ्रू फूड स्ट्रिंग का यहाँ पर क्या कर देता है, कलेक्शन करा देता है, ठीक है। ये फूड पार्टिकल देखिए यहाँ पर पाए जा रहे हैं, राइट। <clears throat> फिर यहाँ पर पीछे हम लोग अगर आते हैं तो पीछे कॉलर रीजन का एक मेन फंक्शन है कि जो भी रिजेक्टेड फूड पार्टिकल होगा उसको यहाँ पर क्या कर लिया जाएगा, स्टोर कर लिया जाएगा, रोक लिया जाएगा, इसको बॉडी के अंदर नहीं भेजा जाता है। रिजेक्टेड फूड पार्टिकल को बॉडी के अंदर नहीं भेजा जाता, यहीं पर रोक लिया जाएगा और अगेन इसको क्या कर दिया जाएगा, माउथ के थ्रू बॉडी के बाहर निकाल दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर ये सेलेक्ट हो गया पार्टिकल, अगर ये स्ट्रिंग सेलेक्ट हो गया कॉलर रीजन में, किसके through, pre oral ciliary organ के थ्रू, ठीक है, कॉलर रीजन में, तो इसको क्या किया जाएगा, पीछे की तरफ कंटिन्यू फॉर्म में भेज दिया जाएगा। तो buccal cavity, buccal cavity then collar, collar then pharynx, pharynx वाले रीजन में ये जाएगा और फेरिंग्स से इंटेस्टाइन, इसोफेगस, और इसोफेगस से इंटेस्टाइन में जाता है, क्योंकि इसोफेगस के बाद में आपको पता है कि क्या यहां पर क्या होता है, स्टमक होता है, लेकिन स्टमक यहां पर नहीं होता है।